प्लाइनिंग है एक ग्रूप से एक लॉबी से जो हमारे तीप्रासा को कन्फ्यूज करने का कोशिश कर रहा है और ये जो प्लाइनिंग है वो है कि बुबागरा क्या ग्रेटर तीप्राइन्ट का कॉस को डायल्यूट कर देगा फाइनली बीजेबी के संग बिना ग्रेटर तीप्राइन्ट का इशू को कॉंस्टिशनली सलूशन नहीं लाकर अलायंस कर लेगा ये सब करके ये लोग एक कॉंस्प्रिसी कर रहे हैं हम लोगों को तीप्रा मौथा को कमजोर करने के लिए और इसकी पीछे बहुत लोग मिले ह हुए हैं बहुत लोग मैंने देखा कि CPM के साबरूम के ती वाइफ के कुछ पेज में दिखा गया देखो CPM आप लोगो आप लोग के पास 25 साल था अगर आपको तीप्राइसा के लिए कुछ करना था आप लोग करते कभी नहीं कि आपने और आज आप उन उस आदनी को आगे ले ले गया है मैं सबको एक बात बोलना चाहता हूं मैंने कहा था कि Government of India पैकेज देने से क्या होगा वो पैकेज का पैसा contractor के बाद जाएगा वो पैकेज का पैसा मंत्री के बाद जाएगा या MDC के बाद जाएगा या फिर politician के पास जाएगा 2000 करोड 20,000 करोड आप ये पैसा हमारे तीप्रासा को नौकरी दे दिजिए मैंने ये कहा था मैंने ये नहीं कहा कि मैं Greater तीप्रा लैंड का movement को dilute करूँगा और मेरा एक कहना clear है full and final आप लोग को जिसको जो हमेशा confused रहते हैं जिसको पसंद है confused रहने के लिए मैं आपको I am telling you one thing clearly अगर हमारा Greater तीप्रा लैंड का solution constitutional solution राइटिंग में government of India नहीं देता है तो ना हम BGP के साथ ना हम CPM के साथ ना कोई और party के साथ हम alliance करेंगे हम अकेला लड़ेंगे अगर जीतेंगे तो जीतेंगे हारेंगे तो हारेंगे लेकिन जब तक हमको writing में कोई party ये assurance नहीं देता है कि ये constitutional solution लेकर आएंगे और permanent settlement के लेकर आएंगे तब तक हम किसी के संग ना alliance करेंगे ना merge करेंगे इस से ज़ादा और कोई आदनी clear नहीं हो सकता है बीस हजार नौकरी अलग है Greater तीप्रा लैंड वो economic solution है Greater तीप्रा लैंड constitutional solution है government of India से हमारा बात होना चाहिए मैं government of India को फिर से दर्ख्वास करता हूँ हमको बलाईए हम लोग देश के खिलाफ नहीं है एक newspaper ने लिखा कि हम अखंड भारत चाहते हैं Greater तीप्रा लैंड हम होने नहीं देंगे Greater तीप्रा लैंड का movement खालिस्तान जैसा movement नहीं है खालिस्तान देश से अलग होना चाहता था हम लोग आज भी ready है तिरंगा लेकर सरद में border में बैटकर हम लोग illegal migrants के खिलाब लडने के लिए तयार है और हम लोग अपना movement को dilute नहीं करेंगे इससे ज़ादा अगर किसी को बार बार clarify करना हो तो ये मुझसे होगा नहीं में बैटकर आप रहे जाओ मैंने बहुत sacrifice किया है और आने वाले दिन में media जो big चुका है सब नहीं लेकिन कुछ-कुछ media जो big चुका है वो हमें confuse करने का कोशिश करेगा आपको confuse होना है तो आप confuse होगे अगर आपको अपने बुबागरा के उपर विश्वास है तो एक बार देखो हम लोग क्या कर सकते हैं ये मेरा clear message है कि हम अपने constitutional, social, cultural, constitutional, demand से नहीं हटेंगे जब तक कोई writing में हमें नहीं देता है greater तिप्रा land अब इसके बाद अगर तब भी भी आपको हमारे उपर विश्वास नहीं है तिप्रा सा लोग तो जाओ वोट करो बीजेबी को, जाओ वोट करो Congress को, जाओ वोट करो CPM को और 70 साल से जो हो रहा था, वो होते ही रहेगा और आप लोग रोते ही रहेंगे एक आंचुलिक पाटी, जिसका लीडर, रेबती तिप्रा से बैठकर बात कर सकता है जो मेवार कुमार जमातिया से बैठके बात कर सकता है, जो जितेंदर चोदरी से बैठके बात कर सकता है और कहता है चलो एक संग दिल्ली जाओ अपने तीपरासा के लिए बात करो आप उसको question करते हो शर्म आना चाहिए शर्म आना चाहिए I am ready to fight Are you ready to fight? If you are, then we will win But if you are confused, if you are weak Then nobody can save the तीपरासा people Don't blame anybody else Don't blame anyone else, किसको blame मत करो खुद को blame करो, कि आप लोग कमजोर है और जो CPM के लोग जो ये सब कर रहे है यहां में लिख रहा है कोई ये 31 seats 31 seats हो या 0 seats हो अकेला fight करने का हिम्मत होना चाहिए ADC election में अकेला fight करने का हिम्मत था इसके लिए जीते और कल भी हम लोग अकेले fight करने के लिए तैयार है ये मेरा clear message है अब इसके बाद आपकी उपर है लेकिन मैं back down नहीं करूंगा no compromise on greater Tipra land I love all of you all God bless you and happy Buisu once again